हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम मच अवेटेड लेक्चर पढ़ेंगे नैनो केमिस्ट्री का। वो है preparation of nano materials. Nano materials को कैसे हम प्रिपेयर करते हैं। अगर हम अप्रोच वाइज देखें तो हमारे पास में दो अप्रोचेस हैं। या तो हम बड़े मटेरियल को स्मॉल मटेरियल में कन्वर्ट करते हैं, यानी नैनो पार्टिकल्स में कन्वर्ट करते हैं, या हम स्मॉलर मॉलिक्यूल्स से आते हैं और उनको बड़ा करके नैनो पार्टिकल्स में कन्वर्ट करते हैं। अगर हमने बड़े पार्टिकल्स को स्मॉलर यानी नैनो पार्टिकल्स में कन्वर्ट किया तो हम उसको बोलते हैं टॉप डाउन, यानी हम ऊपर से ही नीचे आ रहे हैं, यानी हम हायर लेवल से लोअर लेवल की तरफ आ रहे हैं। जैसे ये बल्क पार्टिकल्स है, बड़े बड़े पार्टिकल्स, इनको हम ब्रेक करेंगे बस हम फिजिकल मेथड या किसी केमिकल मेथड से भी ब्रेक कर सकते हैं, और उनको ब्रेक करने के बाद में हम इनको कन्वर्ट करेंगे नैनो मटेरियल्स में। ठीक है, ये है नैनो पार्टिकल्स, नैनो, राइट। ये हो गया टॉप डाउन मेथड। दूसरा टॉप डाउन अप्रोच, सॉरी। दूसरा अप्रोच क्या है, हम छोटे मटेरियल से शुरू करेंगे, जैसे एटम्स और मॉलिक्यूल्स, इनसे शुरू करेंगे और उनको कन्वर्ट करेंगे हम नैनो मटेरियल्स में। उसको मैं बोलूँगा कि हम नीचे से ऊपर जा रहे हैं, यानी छोटे लेवल से बड़े लेवल की तरफ जा रहे हैं, तो मैं इसको बोलूँगा बॉटम अप, यानी बॉटम से अप की तरफ जा रहे हैं, यहाँ पे टॉप से बॉटम की तरफ जा रहे हैं, राइट। अब ये जो अप्रोचेस है ना, ये अप्रोचेस हम अचीव कर सकते हैं either by physical method और बाय केमिकल मेथड और बाय बायोलॉजिकल मेथड। यानी ये जो दो अप्रोचेस है ना, हम इस ऐसे भी जा सकते हैं, ऐसे भी जा सकते हैं। ठीक है, इन दो अप्रोचेस को हम अगर मेथड्स में क्लासिफाई करेंगे तो हमारे पास में तीन तरह के मेथड्स हैं। एक है फिजिकल मेथड। इस फिजिकल मेथड में जनरली हम टॉप डाउन अप्रोच यूज़ करते हैं, यानी हम यहाँ से यहाँ जाते हैं। और दूसरा है केमिकल मेथड। केमिकल मेथड में जनरली हम बॉटम अप्रोच करते हैं। और जो चौथा है, सॉरी तीसरा है, वह है बायोलॉजिकल मेथड। समझ में आया ना? इस बायोलॉजिकल मेथड में क्या करते हैं हम, हम माइक्रोब्स का इस्तेमाल करते हैं, माइक्रोब्स, ठीक है, या फिर प्रोटीन्स, कार्बोहाइड्रेट्स वगैरह, या डीएनए का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, यानी इसको बोलूँगा मैं बायोमिमेटिक, बायोमिमेटिक अप्रोच हम यूज़ करते हैं यहाँ पे। इसको हम बाद में डिटेल में पढ़ेंगे। और यहाँ पे हम सीधा केमिकल रिएक्शंस करते हैं। इसमें फिजिकल मेथड यानी बड़े पार्टिकल्स को छोटे पार्टिकल्स में ब्रेक करते हैं जनरली। और फिजिकल मेथड में कभी-कभी छोटे पार्टिकल्स से बड़े पार्टिकल्स भी बनाए जा सकते हैं, वो हम डिस्कस करेंगे। अब देखो ये जो है ना, ये मेथड्स, इनमें मैं कुछ एग्जांपल्स बताता हूँ आपको। सपोज अगर मैं सॉलिड फेज में ले लूँ, सॉलिड फेज टेक्निक अगर मैं इस्तेमाल करूँ, देखो अप्रोच अलग अलग है, अप्रोच दो ही है, या तो छोटे से बड़ा बनाओ या बड़े से छोटा बनाओ। अब उसके लिए मेथड या तो हम फिजिकल यूज़ करेंगे या फिर केमिकल या फिर बायोलॉजिकल मेथड, ठीक है। अब टेक्निक कौन कौन सी है, यानी हम कौन कौन से तरीके से बना सकते हैं। फिजिकल मेथड्स में क्या टेक्निक्स इस्तेमाल करेंगे, केमिकल में क्या मेथड्स टेक्निक्स इस्तेमाल करेंगे और बायोलॉजिकल मेथड में हम क्या टेक्निक इस्तेमाल करेंगे वो देखेंगे यहाँ पे। देखो एक टेक्निक है सॉलिड फेज टेक्निक, यानी हम सॉलिड मटेरियल ही बनाएंगे और उसको सॉलिड ही रहने देंगे, उसको लिक्विड में कन्वर्ट नहीं करेंगे। इसमें आती है एक मैकेनिकल ग्राइंडिंग या हाई एनर्जी Ball milling बोलते हैं इसको, ठीक है। दूसरा आता है इलेक्ट्रो एक्सप्लोजन, राइट, और तीसरा जो ये स्पटरिंग आता है, लेज़र एब्लेशन आता है। इनमें से कुछ मेथड्स जो इंपॉर्टेंट मेथड्स हैं ना वो हम यहाँ पे डिस्कस भी करेंगे। और यहाँ पे और एक लिखा मैंने लिथोग्राफी। लिथोग्राफी को मैंने यहाँ पे एक अलग कलर से, पिंक कलर से एनसर्कल किया है। ये इसलिए किया है ताकि आपको ये थोड़ा सा ये हाईलाइट हो जाए, इसमें कुछ मतलब है। मतलब ये है कि ये जो लिथोग्राफी है ना, ये लिथोग्राफी ये हाइब्रिड मेथड है, जबकि ये वाले जो है ना ये मेथड, यहाँ पे हम बड़े पार्टिकल्स से छोटे पार्टिकल्स बनाते हैं, ठीक। ये उसको मैं बोलूँगा कि ये टॉप डाउन मेथड। लेकिन ये वाला जो मेथड है लिथोग्राफी, यह हाइब्रिड है। हाइब्रिड मतलब इसमें बॉटम अप अप अप्रोच भी यूज़ होता है और टॉप डाउन अप्रोच भी इस्तेमाल होता है। और एक मेथड है यहाँ पे, उसको बोलते हैं एरोजोल बेस्ड टेक्निक। इसमें हम एयर, एयर में पार्टिकल्स बनाएंगे, यानी इसमें सॉलिड फेज, सॉलिड भी बना सकते हैं, लिक्विड भी, लेकिन एयर में एरोजोल बनाएंगे, सोल, सोल बनाएंगे। इसमें इलेक्ट्रो स्प्रेइंग है या फिर फ्लेम पायरोलिसिस, ये दो टेक्निक्स हम इस्तेमाल करेंगे। और तीसरा है लिक्विड फेज, ये वेट मेथड है, ठीक है, वेट केमिकल मेथड, जैसे केमिकल रिडक्शन है या प्रेसिपिटेशन टेक्निक्स हैं या फिर सोल जेल टेक्निक है, सॉल्वो, सॉल्वो थर्मल मेथड है या सोनो केमिकल सिंथेसिस है इसमें, ठीक है। और एक आता है सेल्फ असेंबली, ठीक है, इसमें बायोलॉजिकल मेथड्स भी आ जाते हैं। क्लियर? तो ये थे, ये थी टेक्निक्स जो हम इस्तेमाल करते हैं। अभी मैंने इसके बारे में कुछ नहीं बताया। अब इसमें हम बहुत सारे टेक्निक्स और मेथड्स देखेंगे जिससे हम नैनो पार्टिकल सिंथेसाइज कर सकते हैं या नैनो मटेरियल सिंथेसाइज कर सकते हैं, ठीक है। वो मेथड्स हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। लेकिन आज के इस लेक्चर में मैं दो मेन मेथड्स, जो दो मेन टेक्निक्स बताऊंगा आपको, उनमें है एक हाई एनर्जी Ball milling और दूसरा है लेज़र एब्लेशन मेथड, ठीक है। और बाकी के जो मेथड्स हैं वो नेक्स्ट आने वाले लेक्चर्स में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो टाइम की कमी की वजह से हम यहाँ पे दो ही टेक्निक्स इस्तेमाल मतलब डिस्कस करेंगे, ठीक है।
अब यहाँ पे देखो Ball milling लिखा मैंने, ये जो है ना ये मैकेनिकल ग्राइंडिंग है, सीधा ये मैकेनिकल मेथड है, मैकेनिकल, मैकेनिकल मेथड, यानी हम इसमें मैकेनिक्स का इस्तेमाल करते हैं, हाई एनर्जी, अ, मैकेनिक्स का इस्तेमाल करते हैं। जैसे ग्राइंडिंग होती है इसी तरह से ये भी होता है, थोड़ा सा इसमें फ़र्क है। इसमें क्या करते हैं, हम बड़े पार्टिकल्स लेते हैं और उनको ब्रेक करके छोटे पार्टिकल्स में कन्वर्ट करते हैं। जिस तरह हम चावल या गेहूं को पीस के आटा बनाते हैं, उसी तरह का यहाँ पे भी वही टेक्निक यहाँ पे भी इस्तेमाल करते हैं। लेकिन इसमें जो इंस्ट्रूमेंट है वो थोड़ा सा अलग है, उसको मैं बोलूँगा high energy ball mill, high energy ball mill. अब इस बॉल मिल में क्या होता है, देखो इसमें हम लेते हैं heavy steel balls, heavy steel और टंगस्टन बॉल्स, टंगस्टन बॉल्स लेते हैं, ठीक। ये मान लीजिए ये बॉल, ये हेवी बॉल है दो, ये दो हेवी बॉल है, ठीक, ये बॉल्स हैं, इनको बोलूँगा मैं ये है हेवी टंगस्टन बॉल्स है, स्टील बॉल्स। इनमें क्या करते हैं हम, इनमें इनके दरमियान हम बड़े पार्टिकल्स को छोड़ देते हैं, ठीक, समझ में आना। और ये जब आपस में स्ट्राइक करते हैं ना, कोलाइड करते हैं, कोलाइड, तो कोलाइड कोलिजन के दौरान इसमें ये पार्टिकल्स, बड़े पार्टिकल्स फंस जाते हैं और ये पिस जाते हैं, टूट जाते हैं और स्मॉल पार्टिकल्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। अब ये हाई एनर्जी Ball milling जो है ना, ये इस तरह भी हो सकती है। देखो इसमें क्या-क्या तरीके इस्तेमाल होते हैं। एक तरीका ये इस्तेमाल होता है, ऊपर की बॉल और नीचे की बॉल सीधा हेड ऑन कोलिजन करते हैं और बड़े पार्टिकल्स को छोटे पार्टिकल्स में ब्रेक करते हैं, ठीक है। इसको बोलूँगा मैं हेड ऑन कोलिजन, क्लियर। यानी ये टकराते हैं, दो बॉल्स आपस में टकराते हैं, ठक ठक ठक, और इससे जो मटेरियल ये टूट जाता है, ब्रेक हो जाता है, राइट। अब देखो ये होगा एक, इसको मैं बोलूँगा ये है हेड ऑन, इन हेड ऑन इम्पैक्ट बोलूँगा या कोलिजन बोलूँगा मैं, इम्पैक्ट। दूसरा इम्पैक्ट क्या है, देखो दूसरा ये है कि ये दो बॉल्स हैं, ये एक बॉल है, ये दूसरा बॉल है। अब ये बॉल जो है ना ये ऐसे रोटेट कर रहा है, इसका डायरेक्शन देखना, और ये ऐसे रोटेट कर रहा है, ये यानी बॉल साथ में है और ये रोटेट कर रहे हैं। इससे क्या होता है, इस, इससे भी यहाँ पे, यहाँ पे स्ट्रेस आ जाता है बीच में, ठीक है, फ्रिक्शन आ जाती है। इसमें जब आप मटेरियल डालते हैं तो ये इन दोनों के बीच में पिस जाता है, रगड़ जाता है और छोटे पार्टिकल्स में कन्वर्ट हो जाता है। इसको मैं बोलूँगा ये ऑब्लिक इम्पैक्ट है, ऑब्लिक इम्पैक्ट, ये दूसरी तरह का इम्पैक्ट। अब तीसरा इम्पैक्ट जो है वो ये है कि एक बॉल है सपोज बीच में, ठीक, और ये ऐसे रोटेट कर रहा है, ये हेवी बॉल है, ये शेक भी हो रहा है और रोटेट भी कर रहा है, मतलब ये ऐसे जा रहा है, ऐसे ये डायरेक्शन है इसकी। और दूसरा बॉल है इसके साथ में वो यहाँ पे है, तीसरा यहाँ पे है, चौथा यहाँ पे, यानी इसके इर्द गिर्द जो बॉल है उनमें से कोई बॉल ऐसे जाता है तो कोई ऐसे जाता है, ठीक है, कोई ऐसे जाता है, तो इस तरह से कोई ऐसे जाता है। इसको मैं बोलूँगा ये है मल्टी बॉल इम्पैक्ट। यहाँ पे भी अच्छी खासी ग्राइंडिंग हो जाती है अगर इसके बीच में मटेरियल पड़ जाए तो, ठीक है। इसको बोलूँगा मैं मल्टी बॉल इम्पैक्ट, राइट। कितने मेथड हो गए यहाँ पे, मतलब तीन इम्पैक्ट हो गए, हेड ऑन, ऑब्लिक और मल्टी बॉल इम्पैक्ट। अब मैं बताता हूँ आपको ये जो बॉल मिल्स होते हैं ये किस तरह की होती है, ये कितने टाइप की होती है। फिलहाल मैं यहाँ पे तीन टाइप आपके सामने रखता हूँ। एक को बोलते हैं वाइब्रेटरी मिल। अब वाइब्रेटरी मिल में क्या होता है, वाइब्रेटरी मिल में ये शेक करता है, मतलब ये फास्ट शेकिंग होती है, ऐसा स्लो शेकिंग नहीं होती है, फास्ट, बहुत ही फास्ट शेकिंग होती है, विगरस शेकिंग जिसको बोलते हैं। यहाँ पे विगरस शेकिंग होती है, विगरस शेकिंग, चाहे कोई भी बॉल मिलो, चाहे ये हो, ये हो, ये हो, तभी तो ये पार्टिकल्स टूटेंगे, ठीक। और इसमें क्या होता है, इसमें हम इस विगरस शेकिंग के दौरान इसके अंदर मटेरियल डालते हैं, ये मटेरियल, ठीक, या यहाँ पे मटेरियल डालते हैं। ये जो पिंक कलर का दिखाया मैंने, ये मटेरियल है जो हम तोड़ना चाहते हैं, ठीक। और ये जो मटेरियल है ना, ये, ये मटेरियल ये रहता है ऑलमोस्ट 50 माइक्रोमीटर का, इस साइज़ का हम मटेरियल डालते हैं इसमें, ठीक, इतना याद रख लेना। अब ये मटेरियल को क्या होता है, देखो इसमें क्या होता है वाइब्रेटरी में, इसमें ये ऊपर नीचे जाती है, शेक होती है ऊपर नीचे, यानी इसमें ये इस तरह का कोलिजन होगा, head on collision, head on collision, यानी ऊपर बॉल ऊपर उठ रहे नीचे जा रहे, उठ रहे नीचे जा रहे, ये ठक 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 होगा इसमें। और ये बड़ा मटेरियल पीस की यानी टूट के छोटा हो जाता है। कितना छोटा, ये हम कन्वर्ट करते हैं फ्रॉम 3 टू 25 नैनोमीटर, इतना पिस जाता है इसमें मटेरियल। अब दूसरा जो है, दूसरा टेक्निक, दूसरा जो मिल है उसको बोलते हैं हम टम्बलर मिल। ये ऐसे गोल है, गोल मिल है, ठीक है, और ये ऐसे रोटेट करती रहती है फास्ट। इस रोटेशन के दौरान ये हेवी बॉल्स भी इसके साथ में रोटेट कर रहे हैं। रोटेशन के दौरान ये फ्रिक्शन भी प्रोड्यूस करती हैं और ये हेड ऑन कोलिजन्स भी होते हैं बीच बीच में। यानी इसमें ऑब्लिक और मल्टी बॉल इम्पैक्ट, ये दोनों तरह के इम्पैक्ट आते हैं। समझ में आया ना, ये इम्पैक्ट, राइट। अब और एक है, ये हो गया ऐसे, ये हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे ऐसे रोटेट कर रहा है फास्ट, ठीक। और तीसरा जो Ball मिल है वो है प्लेनेटरी मिल। प्लेनेटरी मिल भी रोटेट करता है, लेकिन ये इस डायरेक्शन में रोटेट करती है, ऐसे रोटेट करता है, फास्ट रोटेट करता है। कौन सी डायरेक्शन में? इस डायरेक्शन में, वर्टिकल, वर्टिकल एक्सिस पे ये रोटेट करता है। यहाँ पे भी यही इस तरह की इम्पैक्ट आते हैं, ठीक है। इसमें भी बड़े पार्टिकल डालो, ये छोटे पार्टिकल्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। लेकिन याद रखना ये जो शेकिंग होती है ना, ये फास्ट शेकिंग होती है और इसमें हम 50 माइक्रोमीटर मटेरियल लेके इसको 3 टू 25 नैनोमीटर में कन्वर्ट कर सकते हैं। ये है हाई एनर्जी Ball मिल, ठीक है। तो ये एक तरह की ग्राइंडिंग है, क्लियर। अब हम लेंगे और एक, अ, टेक्निक। वो जो टेक्निक है ना वो है लेज़र एब्लेशन मेथड, यानी हम उसमें लेज़र्स का इस्तेमाल करेंगे। तो वो टेक्निक मैं अभी दिखाता हूँ आपको। देखो अभी तक मैं जो डिस्कस किया हूँ, चाहे कोई भी टेक्निक हो जिसमें हम नैनो मटेरियल्स बनाते हैं, हम ये टेक्निक्स अंडर इनर्ट एटमॉस्फेयर करते हैं, क्योंकि nano materials बहुत ही एक्टिव रहते हैं, ये रिएक्ट भी हो सकते हैं जो सराउंडिंग गैसेस है उनके साथ। और दूसरा ये जल्दी एग्लोमरेट हो जाते हैं। जैसे अगर हम छोटे-छोटे नैनो पार्टिकल्स रखेंगे ना साथ में, तो कुछ देर के बाद में ये एग्लोमरेट होके बड़े पार्टिकल्स जैसे क्लस्टर्स बनाते हैं। समझ में आया ना? तो ये प्रॉब्लम है इनकी, इसलिए इनको हमेशा इनर्ट एटमॉस्फेयर में बनाया जाता है। अब देखो लेज़र एब्लेशन मेथड क्या है। एब्लेशन का मतलब ब्रेक करना होता है, ठीक है, ब्रेक। और लेज़र से हम ब्रेक करते हैं। हम हाई एनर्जी लेज़र्स लेते हैं, उनको हम एक फोकसिंग लेंस के थ्रू पास करते हैं ताकि ये एक पर्टिकुलर पॉइंट पे फोकस हो जाए, जिस तरह हम सनलाइट को फोकस करते हैं एक लेंस से, ठीक है। ये फोकसिंग लेंस इनको यहाँ पे पास करता है। ये जो है ना ये चेम्बर, ये चेम्बर जो है ये इनर्ट गैस चेम्बर है, ठीक। ये चेम्बर है यहाँ पे, चेम्बर, इस चेम्बर में रहती है इनर्ट गैस, इनर्ट गैस जैसे हीलियम, नियॉन, एर्गॉन वगैरह। क्यों रखते हैं हम ये गैस? ताकि ये जो मटेरियल यहाँ पे बन जाए नैनो मटेरियल, वो किसी, अ, गैस के साथ में रिएक्ट ना हो जाए, ठीक है। यहाँ का एटमॉस्फेयर हम इनर्ट रखते हैं, ठीक। देखो क्या करते हैं हम लेते हैं यहाँ पे टारगेट मटेरियल, यहाँ पे टारगेट मटेरियल यानी वो मटेरियल जिसको आपको कन्वर्ट करना है किसमें, नैनो पार्टिकल्स में, नैनो पार्टिकल्स में, राइट। ये याद रखना। वो मटेरियल हम यहाँ पे रखते हैं। आप उसकी एक वायर भी ले सकते हैं या सीधा मटेरियल भी ले सकते हैं, लेकिन बेटर रहेगा कि अगर आप वायर लेंगे, कम मटेरियल लेंगे और धीरे-धीरे उसको एब्लेट करते जाएँगे, ठीक है।
अब ये देखो, ये लेज़र जो है ये इस लेंस के थ्रू पास होता है। यहाँ पे इसमें एक विंडो रहती है, ठीक है, विंडो, ये ओपन विंडो नहीं है, क्लोज विंडो है, जैसे ग्लास विंडो रख सकते हैं हम या फिर क्वार्ट्ज विंडो रख सकते हैं, ठीक। अब क्या होता है, ये लेज़र्स इसके थ्रू आ जाती हैं और इस पर पड़ जाती हैं। यहाँ से हम गैस इसमें पास करते हैं, लेकिन कौन सी gas? Inert gas, inert gas. यहाँ पे इसका वैल्व रहता है, वैल्व, वैल्व मतलब कंट्रोल, ठीक है, वैल्व कंट्रोल रहता है यहाँ पे। गैस यहाँ से इन होगी, इसमें जाएगी चेम्बर में, और यहाँ पे ये जो है, ये इसको मैं बोलूँगा ये है कलेक्टर, कलेक्टर यानी जिसमें नैनो पार्टिकल्स जमा हो जाते हैं। ये कलेक्टर जो है ना, ये लगा हुआ रहता है वैक्यूम पंप के साथ, ताकि यहाँ का जो पूरा प्रेशर है वो इधर चला जाए, यानी यहाँ पे जो भी चीज़ बनती है, जो भी पार्टिकल जनरेट होगा वो इसमें चला जाए, ठीक है, ये इसका मकसद रहता है। क्लियर? अब देखो ये लेज़र एब्लेशन में क्या होता है, जो इस पे लेज़र पड़ता है ना, यहाँ पे इस मटेरियल ये छोटे छोटे पार्टिकल्स में कन्वर्ट हो जाता है, ऐसे नैनो मटेरियल्स में कन्वर्ट हो जाता है, जैसे मैं यहाँ पे दिखाऊंगा, ये छोटे छोटे नैनो पार्टिकल्स में कन्वर्ट हो जाता है। और यहाँ पे इसको गैस चालू रहती है और यहाँ पे वैक्यूम चालू रहता है, तो ये पार्टिकल्स इसके थ्रू ही पास होके यहाँ कलेक्टर में जाते हैं, राइट। या मैं इसको थोड़ा सा एलाबरेट करके बताऊंगा। ये है, यहाँ तक तो समझ में आया ना, ये चेम्बर क्यों रखा है यहाँ पे, ताकि एटमॉस्फेयर इनर्ट रहे, यानी जो यहाँ पे पार्टिकल बने वो एग्लूमरेट ना हो जाए, यानी आपस में मिल के बड़ा क्लस्टर ना बनाए, इसलिए रखते हैं हम, बाकी कुछ नहीं है उसका। अब देखो ये है सपोज टारगेट मटेरियल, ठीक, ये मान लो टारगेट मटेरियल, ये इसके ऊपर लेज़र बीम पड़ गई, ठीक, लेज़र, ये है लेज़र एल ए सी आर, ठीक। लेज़र जो ही पड़ा ना इसके ऊपर, तो यहाँ से ये इसको एबलेट करता, तोड़ता, ब्रेक करता, इसके सरफेस पे जो पार्टिकल्स हैं उनको छोटे छोटे पार्टिकल्स में कन्वर्ट करता है, ठीक है। ऐसे पार्टिकल्स उठते हैं, पार्टिकल की चिंगारियाँ उठती हैं, ठीक। अब ये पार्टिकल्स कहाँ जाएंगे? ये उसी तरफ जाएंगे जिस तरफ इनका, उनको पुल होगा, यानी ये जाएंगे किसकी तरफ? कलेक्टर की तरफ। कलेक्टर की तरफ क्यों जाएंगे? क्योंकि वहाँ पे वैक्यूम रहता है, वैक्यूम, क्योंकि ये एयर को इधर खींचता है, गैस को इधर खींचता है। गैस यहाँ से आती है, इनर्ट गैस, और इन पार्टिकल्स को जो ही ये बनते हवा में जाते, ये इनको इधर फेंकता है कलेक्टर की तरफ। तो इस तरह से नैनो पार्टिकल्स हम यहाँ पे कलेक्ट करते हैं, लेकिन ये रखते हैं इनर्ट एटमॉस्फेयर में, राइट। तो ये हमेशा के लिए याद रखना। और नैनो पार्टिकल्स मैंने आपसे कहा कि ये हाईली रिएक्टिव रहते हैं। मैं इनकी जब प्रॉपर्टीज़ डिस्कस करूँगा ना, उस टाइम पे बताऊँगा मैं इनका किस चीज़ पे, किस चीज़ की वजह से इन पे असर पड़ता है और क्या क्या असर पड़ सकता है इस पे, ठीक।
समझ में आना और ये कैसे कित, कितने रिएक्टिव रहते हैं, इनके इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टीज़, मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़, वो सब देखेंगे हम। पहले आप ये दो मेथड्स यहाँ पे सीखो। तो आने वाले लेक्चर्स में हम और भी कुछ मेथड्स पढ़ेंगे for the synthesis of nano materials, और उसके बाद में उनकी एप्लीकेशंस और प्रॉपर्टीज़ भी पढ़ेंगे। चलो तब तक के लिए बाय।